नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों की वीडियो में। जी हां दोस्तों, यहां पर आपको देखने को मिलेगी सुबह से लेकर शाम तक की सारी के सारी बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट के रूप में। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों जानते हैं आज की पहली बड़ी खबर।
पेगासस खुलासे पर घिरी सरकार, राहुल गांधी बोले मोदी सरकार ने देशद्रोह किया। प्रशांत भूषण ने संसद में झूठ बोलने के आरोप लगाए। जी हां दोस्तों, जासूसी के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले इजरायली स्पाईवेयर पेगासस पर न्यूयॉर्क टाइम्स के खुलासे से मोदी सरकार एक बार फिर सवालों में घिर गई है। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि मोदी सरकार ने 2017 में एक डिफेंस डील में मिसाइल सिस्टम के साथ इसे भी खरीदा था। ये डील 2 मिलियन डॉलर की थी। सरकार पर निशाना साधते हुए कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कहा कि मोदी सरकार ने हमारे लोकतंत्र की प्राथमिक संस्थाओं, राजनेताओं और जनता की जासूसी के लिए पेगासस खरीदा था। फोन टैप करके सत्ता पक्ष, विपक्ष, सेना, न्यायपालिका सबको निशाना बनाया है। ये देशद्रोह है। मोदी सरकार ने देशद्रोह किया है। दोस्तों, राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि मोदी सरकार ने भारत के दुश्मनों की तरह काम क्यों किया और भारतीय नागरिकों के खिलाफ पेगासस का इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा कि पेगासस के जरिए जासूसी करना देशद्रोह है, कोई भी कानून से ऊपर नहीं है और हम सुनिश्चित करेंगे कि न्याय मिले। यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष श्रीनिवास बीवी ने कहा कि भारत ने 2017 में इजराइल के साथ रक्षा सौदे के तहत पेगासस को खरीदा था। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट से साबित हो गया है कि चौकीदार ही जासूस है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, देवबंद में अमित शाह के चुनावी कैंपेन में जुटी भारी भीड़, कोरोना गाइडलाइंस की वजह से रद्द किया दौरा। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश में चुनावी तैयारियां जोरों पर है। ऐसे में शनिवार को अमित शाह देवबंद में कैंपिंग कर रहे थे, लेकिन इसी बीच अमित शाह को देखने वालों की भीड़ ज्यादा उमड़ गई। इस वजह से उन्हें अपना दौरा रद्द करना पड़ा। उन्होंने अपना कार्यक्रम शुरू तो कर दिया था, लेकिन लोगों की भीड़ को देखते हुए और कोरोना गाइडलाइंस का उल्लंघन होते देख उन्होंने अपने दौरे को बीच में ही रद्द करने का फैसला किया और आगे सहारनपुर के लिए निकल गए। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, इन दिनों गृह मंत्री Amit Shah door to door campaign कर रहे हैं। वे यूपी के कई जिलों में अब तक घूम चुके हैं और यहां भी उसी प्रकार का कैंपेन करने आए थे। चुनाव आयोग की तरफ से जारी गाइडलाइन के मुताबिक नेता बड़ी जनसभा को संबोधित नहीं कर सकते, इसलिए भाजपा के नेता ने डोर टू डोर कैंपेन की शुरुआत की है। इसमें वे लोगों के घर घर जाकर भाजपा को वोट डालने की अपील करते हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, बीटिंग द रिट्रीट, पहली बार 1000 ड्रोन का एयर शो इवेंट की 26 दिनों में महात्मा गांधी की पसंदीदा धुन नहीं। जी हां दोस्तों, बीटिंग रिट्रीट के साथ आज तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस का समापन समारोह शुरू हो चुका है। आजादी के 75 साल पूरी होने के उपलक्ष्य में इस समारोह को आजादी का अमृत महोत्सव के रूप में मनाया जा रहा है। दोस्तों दिल्ली के विजय चौक पर चल रहे बीटिंग रिट्रीट में इस साल ड्रोन शो खास आकर्षण होगा। समारोह में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद मुख्य अतिथि के तौर पर शामिल हुए हैं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, बीटिंग रिट्रीट की शुरुआत भारत में 1950 के दशक में हुई थी। भारतीय सेना के मेजर रॉबर्ट ने सेनाओं के बैंड्स के डिस्प्ले के साथ इस सेरेमनी को पूरा किया था। उन्नीस सौ बावन में भारत में इस समारोह का दो कार्यक्रम आयोजन किया गया। पहला कार्यक्रम दिल्ली में रीगल मैदान के सामने में हुआ, जबकि दूसरा लाल किले में। बीटिंग रिट्रीट की परंपरा तब से ही लगातार चली आ रही है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, दिल्ली में कोरोना के मामलों में गिरावट, 24 घंटे में सामने आए चार हजार चार सौ तियालीस नए केस। जी हां दोस्तों, राष्ट्रीय राजधानी में शनिवार को कोरोना के मामलों में लगातार गिरावट देखने को मिली, जो कि राहत की खबर है। दिल्ली में शनिवार को कोविड 19 से चार हजार चार सौ तिरासी नए मामले सामने आए। इस दौरान 28 मरीजों की मौत दर्ज की गई। दोस्तों, दिल्ली में एक्टिव मरीजों की संख्या अब 24,800 है। दिल्ली के स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक शहर की संक्रमण दर में कमी देखी जा रही है। राजधानी में शनिवार को संक्रमण दर सात पॉइंट इकतालीस प्रतिशत रही, जबकि शुक्रवार को शहर में कोरोना संक्रमण की दर आठ पॉइंट साठ प्रतिशत दर्ज की गई थी। उससे एक दिन पहले यानी कि गुरुवार को यह दर नौ पॉइंट छप्पन प्रतिशत थी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, यूपी चुनाव, जयंत चौधरी का बीजेपी पर पलटवार, बोले वो मेरे ईमान और जज्बात को नहीं समझ पाए, अपना फैसला नहीं बदलूंगा। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के दौरान नेताओं की बयानबाजी से सियासी पारा चढ़ा हुआ है। शनिवार को मुजफ्फरनगर में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने राष्ट्रीय लोकदल के चीफ जयंत चौधरी को बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि अखिलेश यादव और जयंत चौधरी सिर्फ मतगणना तक साथ हैं। अगर सपा की सरकार बनी तो जयंत भाई आउट हो जाएंगे और आजम खान बैठ जाएंगे। सपा और आरएलडी के टिकटों के बंटवारे से ही समझ में आ गया है कि आगे क्या होने वाला है। इस पर रालोद प्रमुख ने पलटवार किया। जयंत चौधरी ने कहा कि वो मेरे ईमान और जज्बात को नहीं समझ पाए। हम लोग अपने मुद्दों किसानों के साथ बेवफाई नहीं कर सकते। पिछले कई सालों से मैं विपक्ष में हूं, मैं चुनाव हार गया, लेकिन मुझे इसका कोई मलाल नहीं है। ऐसा कोई कारण या प्रलोभन नहीं जिससे मैं टूट जाऊं और अपना फैसला बदलूं। इससे पहले रालोद प्रमुख ने कहा था कि यह हमारे वोटों को मोड़ने की उनकी साजिश है, लेकिन कोई भी इनके जाल में नहीं फंस रहा है। भाजपा केवल विभाजनकारी रणनीति करती है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, 10 फरवरी से 7 मार्च तक यूपी चुनाव के एग्जिट पोल पर लगा दी गई है रोक, निर्वाचन आयोग का बड़ा फैसला। जी हां दोस्तों, यूपी चुनाव में निर्वाचन आयोग ने बड़ा फैसला लेते हुए एग्जिट पोल पर बैन लगा दिया है। यह बैन 10 फरवरी से 7 फरवरी तक जारी रहने वाला है। दोस्तों, प्रिंट या फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर किसी भी तरह का एग्जिट पोल नहीं चलाया जाएगा। यूपी के मुख्य चुनाव अधिकारी अजय कुमार शुक्ला ने जारी बयान में कहा कि एग्जिट पोल पर 10 फरवरी सुबह 7 बजे से 7 मार्च को शाम साढ़े छह बजे तक बैन रहने वाला है। ना तो एग्जिट पोल प्रिंट मीडिया के जरिए छापा जाएगा और ना ही इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर इसे दिखाने की इजाजत रहेगी। जो भी इस नियम का पालन नहीं करेगा उसे 2 साल तक की जेल हो सकती है, उस पर भारी जुर्माना भी लगाया जा सकता है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सपा प्रमुख अखिलेश यादव लगातार मांग कर रहे थे कि ओपिनियन पोल पर रोक लग जानी चाहिए। वे मान रहे थे कि इससे मतदाता प्रभावित हो सकते हैं।
अब एक निर्धारित समय के लिए निर्वाचन आयोग ने यूपी चुनाव के एग्जिट पोल पर बैन लगा दिया है। नोटिस में निर्वाचन आयोग ने इस बात पर भी जोर दिया कि मतदान की समाप्ति के लिए नियत समय पर समाप्त होने वाले 48 घंटों के दौरान भी किसी भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में किसी भी ओपिनियन पोल या फिर सर्वेक्षण के परिणामों को दिखाना वर्जित रहेगा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, इजराइल पर भाषण में पेगासस का जिक्र नहीं, 30 साल के संबंध पर साढ़े तीन मिनट बोले प्रधानमंत्री मोदी, पेगासस के कारण विवादों में है केंद्र सरकार। जी हां दोस्तों, भारत और इजराइल के बीच कूटनीतिक रिश्तों के आज 30 साल पूरे हो गए। 29 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को दोनों देशों के संबंधों में एक नया अध्याय की शुरुआत की गई थी, जब भारत ने इजराइल को पूर्ण मान्यता देते हुए तेल अवीव में अपना दूतावास खोला था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस खास दिन पर अपने साढ़े तीन मिनट के संबोधन में इजराइल के साथ संबंधों को और मजबूत बनाने का संकल्प लिया। प्रधानमंत्री मोदी ने इजराइल की हिब्रू भाषा में भी इस खास दिन की बधाई दी। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि इजराइल से हमारा सदियों से घनिष्ठ नाता रहा है। सैकड़ों साल से यहूदी समाज बिना किसी भेदभाव के एक सौहार्दपूर्ण वातावरण में रहा और पनपा है। उन्होंने हमारी विकास यात्रा में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, एक फरवरी से बदल जाएंगे कई बड़े नियम, आपकी जेब पर पड़ेगा सीधा असर। जी हां दोस्तों, अगला महीना यानी कि साल 2022 का दूसरा महीना शुरू होने वाला है। अगला महीना यानी कि फरवरी के पहले दिन से ही कई बदलाव होने वाले हैं। एक फरवरी को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण बजट 2022-23 पेश करेगी। इससे देश की अर्थव्यवस्था में बदलाव होगा। बजट के अलावा कई महत्वपूर्ण बदलाव हैं जो कि एक फरवरी से होने वाले हैं। जैसे कि दोस्तों पहला बदलाव SBI बैंक को लेकर हो रहा है। इसके तहत सार्वजनिक क्षेत्र का सबसे बड़ा बैंक SBI पैसा ट्रांसफर करने के नियमों में बदलाव कर रहा है। अब बैंक दो लाख रुपए से पांच लाख रुपए के बीच आईएमपीएस के जरिए पैसा ट्रांसफर करने पर बीस रुपए प्लस gst चार्ज वसूलेगा, यानी कि अब आपको पैसा ट्रांसफर करना भी महंगा पड़ने वाला है। इसके अलावा दोस्तों बैंक ऑफ बड़ौदा के नियम में भी बदलाव हो रहा है। एक फरवरी से बैंक ऑफ बड़ौदा के ग्राहकों को चेक पेमेंट के लिए पॉजिटिव पे सिस्टम फॉलो करना होगा, यानी कि अब चेक से जुड़ी जानकारी भेजनी होगी तभी आपका चेक क्लियर हो पाएगा। यह बदलाव दस लाख रुपए से ऊपर के चेक क्लियरेंस के लिए है। इसके अलावा दोस्तों पीएनबी बैंक यानी कि पंजाब नेशनल बैंक की बात की जाए तो पंजाब नेशनल बैंक में अब अगर आपके अकाउंट में पैसे न होने के कारण किश्त या निवेश फेल हो जाते हैं तो आपको ढाई सौ रुपए पेनल्टी चुकानी होगी। अभी तक यह पेनल्टी मात्र सौ रुपए थी, इसमें डेढ़ सौ रुपए का इजाफा कर दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों गैस सिलेंडर की कीमतों में भी बदलाव हो सकता है। एक फरवरी से सिलेंडर की कीमतों पर क्या असर पड़ता है यह एक फरवरी को पता चलेगा, क्योंकि हर महीने की एक तारीख को गैस की कीमतों में उतार चढ़ाव जरूर होता है।
इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, यूपी इलेक्शन, आजम खान और उनके बेटे अब्दुल्ला का नामांकन मंजूर, अब होगी नवाब परिवार से जंग। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के दौरान रामपुर के सांसद आजम खान और उनके बेटे अब्दुल्ला आजम खान खासी चर्चा में है। दरअसल गलत बर्थ सर्टिफिकेट पेश करने के कारण अब्दुल्ला का 2019 में विधायक पद चल रहा था, वही इस बार भी नामांकन खारिज होने की आशंका सता रही थी। न्यूज एजेंसी एएनआई के अनुसार स्क्रूटनी के बाद न सिर्फ आजम बल्कि उनके बेटे का भी नामांकन सही पाया गया। साफ है कि दोनों विधानसभा चुनाव में सपा के टिकट पर हुंकार भरेंगे। समाजवादी पार्टी ने आजम खान को रामपुर सीट से तो अब्दुल्ला को एक बार फिर स्वार विधानसभा सीट से मैदान में उतारा है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, इस बार आजम खान जेल से चुनाव लड़ रहे हैं और उनका मुकाबला रामपुर के नवाब काजिम अली खान से होगा। रामपुर के नवाब को कांग्रेस ने मैदान में उतारा है। यही नहीं, नवाब परिवार और आजम परिवार की काफी लंबे समय से अदावत चल रही है। इसके अलावा स्वार सीट पर अब्दुल्ला आजम खान का मुकाबला नवाब काजिम अली खान के बेटे और भाजपा के सहयोगी अपना दल के प्रत्याशी हैदर अली खान से होगा। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, हैदर के पिता की शिकायत के बाद ही अब्दुल्ला का विधायक पद गलत बर्थ सर्टिफिकेट देने के कारण चल गया था। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, एनआरआई बहन के आरोपों पर नवजोत सिंह सिद्धू बोले, लोग सियासत के लिए मां को कब्र से निकाल लाए। जी हां दोस्तों, कांग्रेस के अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू पर उनकी एनआरआई बहन द्वारा लगाए गए मां को घर से बाहर निकालने के आरोपों को लेकर उन्होंने शनिवार को अपनी चुप्पी तोड़ी। उन्होंने अपना नामांकन भरने के बाद पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि कुछ लोग सियासत के लिए मेरी मां को कब्र से निकाल कर ले आए। उन्होंने कहा कि नवजोत सिंह सिद्धू कभी इतना नहीं गिरा और न ही सिद्धू अपनी मां को इस कीचड़ में गिराएगा। कीचड़ को धोने की अपेक्षा से नवजोत सिंह सिद्धू कीचड़ से बहुत दूर रहा है। बीते शुक्रवार को उनकी एनआरआई बड़ी बहन सुमन तूर ने आरोप लगाते हुए दावा किया था कि सिद्धू बहुत ही अत्याचारी है और सिद्धू ने पिता भगवंत सिद्धू की मौत के बाद अपनी मां निर्मल महाजन उर्फ निर्मल भगवंत को 1986 में घर से निकाल दिया था।